को शल When you are it एक अब और ईए टो शकाई ड्राइए अस्ट टीह पूनшиеकी अइyr। गश्चिक कंगी आपको रेट मैंच्य। एक आपको रेट मैंकरॉनी रेसेपी बताओंगी तो उसके यहाँ पर मैंने पावकिलो और मैंने यहाँ पर finely chop किया हुआ प्यास लिया है एक medium size का और मैंने large size का बड़ा एकदम मैंने capsicum मैंने ले लिया है यहाँ पर इसको भी मैंने cut कर लिया है cubes मैं और यहाँ पर मैंने masala में लिया हुआ है 1 teaspoon red chili powder है और half teaspoon turmeric powder है और यहाँ पर 1 teaspoon coriander powder है धनिया powder है और यहाँ पर मैंने 1 tablespoon ginger and garlic paste लिया हुआ है और half teaspoon मैंने cumin seed लिया हुआ है जीरा और यहाँ पर salt जाएगा according to your taste इसके अंदर और हमें इसमें oil 1 tablespoon ही लगेगा और यहाँ पर मैंने ketchup लिया हुआ है ketchup इसमें मैंने 2 tablespoon लिया हुआ है अब और मैंने यहाँ पर coriander लिये थोड़े से कोदमीर उसको garnish करने के लिए macaroni को और मुझे ये बताना है मैरी red chili जो है वो बहुत ही जादा spicy है अगर आप इसमें green chili add करना चाहते हैं तो आप add कर सकते हो बढ़ मेरा यहाँ पर बहुत spicy है यह इसलिए मैंने green chili यूज नहीं किये तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर मैंने एक पैन के अंदर मैंने 1 tablespoon oil ले लिया है अब मैं इसके अंदर मैं एक finely chop किया हुआ अनियन दाल दोंगी इसे मैं अच्छे से भूल लूगी ट्रांस्टूसन होने तब अब यह अनियन हो चुका है तो अब मैं इसके अंदर यह 1 tablespoon ginger और गार्लिक पेस्ट बदा दोगी इसे भी मैं थोड़ा 30 seconds के लिए भूल लूगी अच्छे से अब यहाँ पर अब्रफ लसं का जो स्मेल है वह अ अब मैं इसके अंदर यह चाप्सिकम है वह मैं इसमें आड कर दोगी तक तर पकाऊंगी जब तक टमाटर अच्छे से गल नहीं जाता हमारा तक तक मैं इसे पका लेंगी अच्छे से तो यह देखिए तक मैं अच्छे से कोप हो चुका है अब मैं इसमें मिर्शी पाउडर धन्या पाउडर, हल्दी पाउडर, डालखे में इसे अच्छे से मिक्स कर लोगी अब मैं इसके अंदर यह चाप्सिकम है वह मैं इसमें आड कर दोगी और इसमें थोड़ा 20 मिर्दक मैं से इस तरीके से रोज कर लोगी अब 20 सेकेंड की बार मैं इसमें क्याप्स दाला दूगी और मैं इसमें अच्छे से मिक्स कर लोगी जाला दूगी तो थोड़ा को सॉल्ट दालिए आप अप्कॉर्डिक तो योटी याद रखे मैंने मैकरोनी बॉil करते हैं ताइम पे भी और मैंने इसमें सॉल्ट दाला तो बस मैंने बहुत कम दाला है इसमें सॉल्ट और फिर मैं इसके आदर बॉil म्यक्स करेंगे हम और मैं इसमें अच्छे से मैंने में लेते ताकि सारे फ्लेवर ये मैकरोनी में चले जाए और मैं इसके बार इसमें एक मिद तक पकाओंगी फिर हम इसमें से डिश आ उत कर झाले लेंगे